खबर उत्तर परदेश के जनपत गाजीपुर से तूटे सलग्जियों सीरेश से परिस्टान अस्थान लोगों वरागें जिससे आए दिन दुरगटना वहास्ता होता रहता है ताथी बारिश के दिनों में इस मार्ग पल जल जमाओ के कालर पैदल चलना भी दोबार हो जाता ह मामला डाक बंगले के सामने आने वाली गली के रश्ते हैं जो दो वर्ग केचा के सवासती करे की पसब हुए है जिससे म मार्ग उप्छित पड़ा है असाइए लोगों आने जाने, जाने वाई लोगों पुस्छा घया तो या बताए कि यह मार्ग लगबग दो वर्ष से तूटा पड़ा और जब इसकी सिकायद समित सब्सक्राइब वार्ट तंबर बारा वर शेट से की गई तो उन्हें ने कहा कि यह मेरे वार्ट में नहीं आता यह मार्ग वार्ट तंबर आठ के अलोग यादो के शित्र में आता और अलोग यादो से इसकी सिकायद की जाती है तो वह भी यह कह देते हैं कि रास्ता वार्ट टंबर बारा के हैं जब अस्थाने निवासी इसकी सूचना चेर्मेन और अधिकारियों से करते तो इसकी चल बनवाने का आस्वासन दे देते हैं सारे अब्जेक्शन पड़े बहुत अब्लीकेशन पड़े लेकिं कोई मतलम नहीं निकला इसका गाजेबुट में मोमर इत्राइब कर आता है रात में गिर जाता है कोई ठीकाना नहीं किसी का काल भी कोई गटना हुआ था बहुत ही हुआ है कल रात को मैं 10 बजे आ रहा था तब देखा एक बच्चा गिरा पड़ा था उसे पूछा गया थो बोला भईया अचानक गाड़ी गुन गई इस घटे में गिर गए और सभासद लोग क्या बोलते हैं? सभासद लोग बोलते हैं वहिया ये चर्मैन का काम है चर्मैन बोलते हैं कि ये सभासदों का काम है वो लोग रोख देते हैं इसलिए नहीं बन पाता और इसके आगे आप लोग करवाई हमारा बस यही कहना है कि ना जिन्दगी में ये बना रोड है ना बन पाएगा हमेशा को कोई राज भी रात और आया राय लाइट अगरा नहीं है कोई आया बाइक से कोई गिर गया कोई फोट वीलस आए किसी कर चक्का फद गया अचारे गराठ बेक एनी टाइम गिर जाते है इसमें दिन में भी शोल अपने नदी की चैनल ुठ लिए या च्यरमें से बात किंव आप कर चुके हैं सभासाथ सभी कर चुके हैं कोई इसमें का काम है चेर्मेन साब का चेर्मेन साब बोल्टिक सभासाथ का काम है इसमें कोई सुनुवाई नहीं कर रहा है इसमें जो भी है यह यह अिकता है भालिपटी टो जो भी भालिपटी लोडिका